Hello friends, let's crack SSC and railway exams में आपका स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के बारे में। तो आज के इस लेक्चर में हम दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के बारे में पॉलिटिकल और फिजिकल दोनों तरीके से हम दक्षिण अमेरिका महाद्वीप को कंप्लीट करने वाले हैं और इस महाद्वीप से संबंधित एग्जाम में जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन सभी को हम अनेक प्रकार के मैप्स के द्वारा अच्छे से समझने वाले हैं। मैंने कई प्रकार के मैप लिए हुए हैं मैंने इसमें, तो उन सभी मैप्स के द्वारा हम फिजिकल और पॉलिटिकल दोनों तरीके से दक्षिण अमेरिका मैप को कंप्लीट करने वाले हैं। और लास्ट में मैंने आपके लिए एक टेस्ट भी लिया है, उसमें मैंने सारे वो क्वेश्चन लिए हैं जो पहले एग्जाम में आए हुए हैं, तो वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा दक्षिण अमेरिका के बारे में किस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, यदि आपने हमारा टेलीग्राम चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो इसको ज्वाइन करने के लिए टेलीग्राम ऐप पर जाकर एसएससी इनग्रेव नाम से चैनल को सर्च करके उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां से भी आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको जो भी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ होती हैं उनके लिंक अवेलेबल होते रहते हैं और जो भी वीडियोज़ होती हैं उनसे संबंधित जानकारी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाती है। और यहाँ पर आपको unacademy पर काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिल जाते हैं, जैसे कि डेली लाइव क्लास हुआ, इसमें लाइव क्लास लेते हुए अपने एजुकेटर के साथ डिस्कशन करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। इसके अलावा लाइव टेस्ट और क्विजेज आपको देने को मिलेंगे, इसमें आप अपनी परफॉर्मेंस का एनालिसिस कर सकते हैं, किस स्तर की आपकी तैयारी होती जा रही है ये आपको पता चलता रहेगा। और जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं उस एग्जाम का कंप्लीट कोर्स आपको उसी के सिलेबस के हिसाब से मिल जाएगा unacademy पर अनलिमिटेड एक्सेस के साथ। मतलब ऐसा नहीं है कि कोई एक टॉपिक का लेक्चर आप एक ही बार देख सकते हैं, किसी भी टॉपिक के लेक्चर को आप कितनी ही बार देख सकते हैं, उसकी कोई लिमिट नहीं है। और कोई भी टॉपिक का लेक्चर आप कितने भी टीचर का वो लेक्चर आप देख सकते हैं, उसकी भी कोई लिमिट नहीं है। जैसे कि देखिए, मैथ का कोई एक टॉपिक का लेक्चर आपको एक टीचर का समझ में नहीं आता है तो आप वो दूसरे टीचर का देख सकते हैं, उसका भी समझ में नहीं आया आप तीसरे टीचर का उसी टॉपिक का लेक्चर देख सकते हैं। तो इस प्रकार से देखिए अनलिमिटेड एक्सेस के साथ आप unacademy पर कोई भी कोर्स खरीद सकते हैं। और यदि आपने Unacademy लर्निंग ऐप अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो इसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद जिस भी एग्जाम के कोर्स को आप खरीदना चाहते हैं खरीद सकते हैं। और यहाँ पर आप पा सकते हैं पूरे टेन परसेंट का डिस्काउंट, आपको यहाँ पर टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। जैसे कि देखिए, आपको एसएससी का कोर्स खरीदना है तो एसएससी के कोर्स के लिए आपकी बारह मंथ की फीस होगी छः हज़ार रुपये। लेकिन अगर इसमें आप मेरा S H A M code use करते हो तो आपको पूरे टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और उसके बाद आपकी फ़ीस हो जाएगी पाँच हज़ार चार सौ रुपये मात्र। और यदि आपका टारगेट लंबा है, चौबीस मंथ का टारगेट है, तो चौबीस मंथ की आपकी फ़ीस है सात हज़ार दो सौ रुपये। ठीक है, ये दो साल की आपकी फ़ीस है सात हज़ार दो सौ रुपये। इसमें भी अगर आप मेरा S H A M code का यूज करते हो कोर्स को खरीदते समय तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। उसके बाद आपकी देखिए पूरे दो साल की फ़ीस हो जाएगी मात्र छः हज़ार चार सौ अस्सी रुपये। तो इस प्रकार से देखिए आप unacademy पर टेन परसेंट का डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं किसी भी कोर्स को खरीदते समय। ये तो मैंने एसएससी के लिए बताया था, लेकिन आप unacademy पर अगर किसी भी कोर्स को खरीदते हैं आपको यूज करना होगा मेरा S H A M code. उसके बाद आपको पूरे टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा किसी भी कोर्स को खरीदते समय।
चलिए आते हैं अपने टॉपिक पर। आज के इस लेक्चर में हमें देखना है दक्षिण अमेरिका को, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप को आज के इस लेक्चर में हमें कंप्लीट करना है। तो पहले देखिए सभी महाद्वीपों में मैं दक्षिण अमेरिका की स्थिति को बता देता हूँ कि सभी महाद्वीपों में दक्षिण अमेरिका की क्या स्थिति है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा महाद्वीप है एशिया, लेकिन इसका नंबर है चौथा। ये चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप है क्षेत्रफल की दृष्टि से पूरे विश्व में। पहले नंबर पर आता है एशिया, दूसरे नंबर पर अफ्रीका, तीसरे नंबर पर उत्तर अमेरिका और चौथे नंबर पर आता है अमेरिका, ये सॉरी दक्षिण अमेरिका, ये चौथे नंबर पर आता है। और इसके बाद देखिए अंटार्कटिका आता है पाँचवें नंबर पर, और उसके बाद आता है यूरोप छठे नंबर पर, और सातवें नंबर पर आता है ऑस्ट्रेलिया। सबसे छोटा महाद्वीप है ऑस्ट्रेलिया, सबसे छोटा महाद्वीप है ऑस्ट्रेलिया। तो हम बात कर रहे हैं दक्षिण अमेरिका की। इसके साथ ही देखिए यहाँ पर दक्षिण अमेरिका से ये विषुवत रेखा और मकर रेखा दोनों होकर गुजरती हैं, और दक्षिण अमेरिका में ही पूरे विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है एंडीज पर्वत श्रृंखला। यहाँ पर देख लीजिए आप, मैं और इसको दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पर देखिए तो ये है एंडीज पर्वत श्रृंखला, पूरे विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला। इसकी लंबाई है बहत्तर सौ किलोमीटर। तो ये दक्षिण अमेरिका में ही है। अभी हम डिटेल में भी इसके बारे में देखेंगे कि इस पर्वत श्रृंखला पर कौन से प्रमुख नगर बसे हुए हैं और प्रमुख चोटियां कौन कौन सी हैं, उसके बारे में भी अभी हम बात करेंगे। तो ये सबसे लंबी है, लंबाई की दृष्टि से पहले नंबर पर आती है एंडीज पर्वत श्रृंखला। लेकिन देखिए ये ऊंचाई की दृष्टि से भी दूसरे नंबर पर आती है, सेकंड सबसे ऊंची भी है ये, आप नोट करते चलिए। सेकंड सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है एंडीज पर्वत श्रृंखला, पहले नंबर पर आती है। यहाँ पर देख लीजिए हिमालय पर्वत, पहले नंबर पर हिमालय ऊंचाई की दृष्टि से, और दूसरे नंबर पर एंडीज पर्वत श्रृंखला ऊंचाई की दृष्टि से। लेकिन अगर लंबाई में देखा जाए तो एंडीज पर्वत श्रृंखला पूरे विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है, जिसकी लंबाई है चौबीस सौ किलोमीटर। ठीक है, अब देखिए आते हैं हम दक्षिण अमेरिका को डिटेल में देखते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने दक्षिण अमेरिका का मैप लिया हुआ है, अलग-अलग प्रकार के मैंने मैप लिए हुए हैं, यहाँ दिखा सकता हूँ मैं आपको। ठीक है, लास्ट में हम टेस्ट भी लगाने वाले हैं। तो चलिए हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। यह है दक्षिण अमेरिका का मैप। तो इसमें देखिए पहले हम देख लेते हैं कि दक्षिण अमेरिका में देश कितने हैं। North America, South America, sorry South America, South America में कुल बारह स्वतंत्र देश हैं, बारह स्वतंत्र देश हैं प्लस एक, एक देश और है, इस देश को लगा के ये तेरह देश हो जाते हैं। वो देश कौन सा है, यहाँ पर आपको देखिए दिख रहा होगा फ्रेंच गयाना। इस ये फ्रांस के अधीन है, ये स्वतंत्र नहीं है। अगर हम केवल स्वतंत्र देशों की बात करेंगे तो वो हैं बारह, अगर हम इसको भी लगा लेते हैं तो ये हो जाते हैं तेरह। ठीक है, तो इन तेरह देशों में सबसे बड़ा देश है ब्राज़ील। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर दक्षिण अमेरिका में सबसे बड़ा देश है ब्राज़ील। अगर हम पूरे विश्व की बात करें तो ब्राज़ील पाँचवें नंबर का, ठीक है, पाँचवें नंबर का सबसे बड़ा देश है। और दोनों दृष्टि से जनसंख्या और क्षेत्रफल दोनों दृष्टि से ब्राजील पांचवें नंबर का सबसे बड़ा देश है पूरे विश्व में। इसलिए देखिए इसके बारे में क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है क्योंकि ये दोनों दृष्टि से पांचवें नंबर पर आता है। जनसंख्या में भी पांचवें नंबर पर आता है और क्षेत्रफल में भी पांचवें नंबर पर आता है ब्राजील। और यहाँ पर देखिए दक्षिण अमेरिका में ये दो स्थलरुद्ध देश हैं, बोलीविया और पराग्वे। ये दो लैंडलॉक्ड कंट्री हैं, बोलीविया और पराग्वे। मतलब ये कहीं से भी समुद्र को स्पर्श नहीं करते हैं, कहीं से भी समुद्र से टच नहीं होते हैं। तो दक्षिण अमेरिका में केवल ये दो देश ऐसे हैं, ठीक है। और देखिए सभी देशों में केवल ये दो देश इक्वाडोर और चिली ब्राजील के साथ सीमा साझा नहीं करते हैं। इसके अलावा जितने भी देश हैं वो सभी ब्राजील देश के साथ सीमा बनाते हैं। आप देख सकते हैं, देखिए सभी देश ब्राजील देश के साथ सीमा बना रहे हैं दक्षिण अमेरिका के, केवल इक्वाडोर को और चिली को छोड़कर। और ब्राजील पूरे विश्व का एक ऐसा देश है जहां से भूमध्य रेखा और यहाँ पर आप देख लीजिए नीचे और मकर रेखा, ये दोनों होकर गुजरती हैं। ब्राजील एकमात्र ऐसा देश है पूरे विश्व में जहां से ये दोनों रेखाएं होकर गुजरती हैं। यहाँ पर देखिए भूमध्य रेखा और नीचे है ये मकर रेखा, केवल एक ब्राजील देश से होकर गुजरती हैं। और इसके अलावा देखिए यहाँ पर ये इक्वाडोर है। इक्वाडोर का नाम इसी इक्वेटर पर ही पड़ा क्योंकि यहाँ से देखिए इक्वेटर होकर गुजर रही है, इक्वेटर या भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा, तो वो इक्वाडोर देश से होकर गुजर रही है। यहाँ देखिए छिप गया है इक्वाडोर, तो इक्वाडोर देश से ही होकर गुजर रही है ये इक्वेटर, इसी के नाम से इक्वाडोर का नाम पड़ा। और इसके अलावा देखिए ब्राजील में, ब्राजील में ब्रासिल नाम का एक वृक्ष पाया जाता है, ब्रासिल, इसी के नाम से बड़ा ब्राजील, इस देश का नाम ब्राजील, ठीक है। तो ये कुछ हमने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लिए हैं। और पूरे दक्षिण अमेरिका में पक्षी बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, इसलिए देखिए पूरे दक्षिण अमेरिका को, South america को पक्षियों का महाद्वीप कहा जाता है, पक्षियों का महाद्वीप। तो पक्षियों का महाद्वीप कहा जाता है दक्षिण अमेरिका को, ये भी आपको याद रखना है। चलिए देखिए अब एक एक करके हम सभी को हम कंप्लीट करते हैं। पहले हम दक्षिण अमेरिका के उत्तरी भाग को देखते हैं। तो पहले देखिए हम ब्राज़ील देश को देख लेते हैं। ये है ब्राज़ील देश। ब्राज़ील देश पाँचवें नंबर का पूरे विश्व का सबसे बड़ा देश था जनसंख्या और क्षेत्रफल दोनों दृष्टि से, और यहाँ का सबसे बड़ा देश है। केवल इक्वाडोर और चिली, इन दोनों देशों के अलावा सभी देश इसके साथ सीमा बनाते हैं। और देखिए ब्राज़ील में कॉफ़ी का उत्पादन पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा होता है। यहाँ लिख देता हूँ मैं, कॉफ़ी उत्पादन के मामले में ब्राज़ील का पहला स्थान है, ये ध्यान रखना है, ब्राज़ील का पहला पहला स्थान है। और कॉफ़ी के जो बागान होते हैं यहाँ पर, इन बागानों को, जो कॉफ़ी के बागान होते हैं, बागानों को क्या कहा जाता है, फजेंडा। लिख देता हूँ मैं यहाँ पर, फजेंडा आप नोट करते चले जाना। आपको जो कॉफ़ी के बागान होते हैं उसको हम फजेंडा कहते हैं, फजेंडा कहा जाता है। और ब्राज़ील कॉफ़ी के उत्पादन में पहला स्थान रखता है पूरे विश्व में। और ब्राज़ील की राजधानी है ब्रासीलिया, यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्रासीलिया, ठीक है, ये ब्राज़ील की राजधानी है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर एक शहर है जिसका नाम है साओ पोलो। ये ये रेखा कौन सी है? ये है मकर रेखा। मकर रेखा पर ही स्थित है ब्राज़ील में साओ पोलो। मैं ठीक से लिख देता हूँ, साओ पोलो। ये साओ पोलो क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि देखिए पूरे दक्षिणी गोलार्ध में, ये दक्षिण पूरे पृथ्वी पर दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा नगर है, सबसे बड़ा नगर दक्षिणी गोलार्ध का सबसे बड़ा नगर है ये, यहीं का नहीं पूरे दक्षिणी गोलार्ध का। दक्षिणी गोलार्ध में जितने भी देश या शहर आते हैं उन सभी में ये सबसे बड़ा नगर है साओ पोलो। लिख देता हूँ मैं दक्षिणी गोलार्ध, यहाँ पर आप ठीक से देख सकते हैं। और इसके अलावा देखिए साओ पोलो में विश्व की सबसे बड़ी कहवा मंडी भी है, कहवा की मंडी, कहवा की मंडी है और विश्व की सबसे बड़ी मंडी है, ये नोट कर लीजिए आप। तो पूरे विश्व की कहवा या कॉफ़ी की सबसे बड़ी मंडी कहाँ पर है? ब्राज़ील में साओ पोलो में। और ये साओ पोलो शहर कहाँ पर है, ये नगर कहाँ पर है? यह देखिए मकर रेखा, मकर रेखा यहीं से होकर गुजरती है ब्राज़ील में। तो यहाँ पर है ये साओ पोलो। तो साओ पोलो के बारे में हमने देख लिया है। साओ पोलो दक्षिणी गोलार्ध का सबसे बड़ा नगर है और यहीं पर कहवा की सबसे बड़ी मंडी है पूरे विश्व की, ठीक है। अब इसके अलावा देखिए हम आ जाते हैं यहाँ पर, ये है अमेजन नदी। अमेजन नदी पूरे विश्व की सबसे बड़ी नदी है, यहाँ लिख देता हूँ, पूरे विश्व की सबसे बड़ी नदी है, आपको पता भी होगा, सबसे बड़ी नदी आयतन की दृष्टि से, आयतन की दृष्टि से सबसे बड़ी नदी है पूरे विश्व की अमेजन। लेकिन अगर हम लंबाई में भी देखें तो लंबाई में भी ये सेकंड नंबर पर आती है, सेकंड नंबर पर। पहले नंबर पर आती है नील नदी जो कि अफ्रीका की एक प्रमुख नदी है, तो ये सेकंड नंबर पर आती है लंबाई की दृष्टि से, ठीक है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर है मानोस, ये मानोस नाम का एक नगर है यहाँ पर आप देख सकते हैं। और ये मानोस नगर कहाँ पर है? यहाँ से आ रही थी ये ऊपर से अमेजन नदी, अमेजन नदी और अमेजन नदी में यहाँ से ऊपर अमेजन नदी की सहायक नदी निग्रो नाम की नदी, यहाँ लिख देता हूँ मैं, निग्रो नाम की नदी यहाँ मानोस नगर में आकर इससे मिल जाती है। इससे मिलने के बाद ये आगे प्रवाहित होती रहती है। लेकिन ये मानोस नगर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि देखिए ये रबर संग्रहण के रूप में पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। यहाँ लिख देता हूँ मैं, रबर संग्रहण, रबड़ संग्रहण केंद्र के रूप में पूरे विश्व में प्रसिद्ध है ये, इसलिए मानोस का नाम आपको याद रखना है। ये कहाँ पर है? जहाँ पर देखिए ये अमेजन नदी में निग्रो नाम की नदी मिलती है, निग्रो नाम की इसकी सहायक नदी यहीं पर मिलती है मानोस में, और यहीं पर है पूरे विश्व में प्रसिद्ध रबर संग्रहण केंद्र। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं। तो अमेजन नदी के बारे में हमने देख ही लिया है। अमेजन नदी यहाँ पर आगे जाकर अपना मुहाना बनाती है और अमेजन नदी के मुहाने के पास से ही यहाँ से आप देख सकते हैं भूमध्य रेखा और गुजरती है। तो यहीं पर है इसका अमेजन नदी का मुहाना, इसी के मुहाने से इक्वेटर होकर गुजरती है, ये भी आपको याद रखना है। और अमेजन नदी की एक प्रमुख नदी और है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये, जिसका नाम है मडीरा। ये लिख रहा है छोटा सा मडीरा, मैं भी लिख देता हूँ। तो ये मडीरा नाम की एक नदी है, तो ये भी एक इसकी प्रमुख नदी है, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर एक नदी है पराना, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है पराना। तो पराना नदी पर यहाँ पर एक बांध बनाया गया है, पराग्वे और ब्राजील दोनों की ये संयुक्त परियोजना है। ये बांध जो है इसका नाम है इतेपू, मैं यहाँ यहीं लिख देता हूँ इतेपू। ये इतेपू बांध पूरे विश्व के सबसे बड़े बांधों में से एक है, इतेपू बांध। तो ये कहाँ पर बनाया गया है? पराग्वे और ब्राजील के बीच में, यहाँ पर इन दोनों की संयुक्त परियोजना है ये। और इसके बाद देखिए पराना नदी आगे प्रवाहित होती हुई जाती है और ये पराग्वे और अर्जेंटीना की प्राकृतिक सीमाएं बनाती है। और यहाँ से देखिए ऊपर से एक नदी आ रही होती है, यहाँ से ये ऊपर जो नदी प्रवाहित हो रही है पराग्वे, तो ये पराग्वे यहाँ से प्रवाहित होती जाती है और इसी नदी पर पराग्वे नदी की राजधानी आसुनसियन स्थित है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पराग्वे नदी पर ही पराग्वे नदी की राजधानी आसुनसियन स्थित है। इसके बाद ये नदी पराना नदी में मिल जाती है और आगे जाके देखिए यहाँ पर ये अपना मुहाना बनाती है। तो पराना नदी और पराग्वे नदी के बारे में भी हमने देख लिया है। यहाँ पर इतेपू बांध विश्व के बड़े बांधों में से एक है और वो कहाँ पर है? पराग्वे और ब्राजील की संयुक्त परियोजना है, इन दोनों की सीमा पर यहाँ पर बनाया गया है। ठीक है, तो हमने ये देख लिया है। इसके अलावा देखिए ये दो देश, ये बोलीविया और पराग्वे दोनों स्थलरुद्ध देश हैं, लैंडलॉक्ड कंट्री हैं, ये भी आपको याद रखना है। और देखिए एंडीज पर्वत श्रृंखला पर बोलीविया की राजधानी लापाज स्थित है। ये लापाज पूरे विश्व में सबसे ऊंचाई पर स्थित राजधानी नगर है लापाज। ठीक है, सबसे ऊंचाई पर, यहाँ लिख देता हूं मैं, सबसे ऊंचाई पर स्थित राजधानी नगर, तो वो कौन सा है? लापाज, बोलीविया की राजधानी है लापाज। इसके अलावा देखिए दूसरे नंबर पर यहाँ देख सकते हैं आप, ये मैंने आपको बताया था कि इक्वेटर, ये है इक्वेटर, इक्वेटर के नाम से ही इस देश का नाम पड़ा जहाँ से इक्वेटर होकर गुजर रही है, इक्वाडोर। इक्वाडोर की राजधानी है क्यूटो, यहाँ पर आप देख सकते हैं क्यूटो। तो दूसरे नंबर पर ये क्यूटो, दूसरे नंबर पर सबसे ऊंचाई पर स्थित राजधानी नगर है क्यूटो।
ठीक है, यहाँ पर आप, मैंने ऐसे लिख दिया है, आप नोट कर सकते हैं ठीक से। दूसरे नंबर का सबसे ऊंचाई पर स्थित राजधानी नगर इक्वाडोर की राजधानी क्यूटो है। यहाँ पर देख सकते हैं आप ये क्यूटो। ठीक है, और इसके अलावा देखिए यहाँ पर है ये टिटिकाका झील, नीचे पेरू और बोलीविया के बीच में यहाँ पर ये टिटिकाका झील है। तो ये टिटिकाका झील इसी झील के किनारे पर ही है। देखिए लापाज, लापाज के बारे में मैंने अभी आपको बताया था। तो लापाज कहाँ पर है? टिटिकाका झील के किनारे पर। और ये टिटिकाका झील सबसे ऊंचाई पर स्थित नौकागम्य झील है या नौगम्य झील है, मैं लिख देता हूँ सबसे ऊंचाई पर नौगम्य, सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर स्थित नौकागम्य झील है टिटिकाका झील। ठीक है, अब इसके अलावा देखिए हम आ जाते हैं ऊपर, और जूम कर लेता हूँ मैं आपको। मैं यहाँ पर देखिए तो टिटिकाका झील के बारे में हमने देख लिया है। देखिए यहाँ पर है ये वेनेजुएला, ऊपर वेनेजुएला, वेनेजुएला की एक प्रमुख नदी है जिसका नाम है ओरिनोको नदी। यहाँ पर आप देख सकते हैं नाम ये लिख भी रहा है ओरिनोको। तो ओरिनोको नदी की एक सहायक नदी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर इसमें दिखाई नहीं है, यहाँ पर इसकी एक सहायक नदी है जिसका नाम है कैरोनी। इसका नाम लिख देता हूँ मैं कैरोनी। अभी यहाँ पर मैं किस फैक्ट के बारे में बताने वाला हूँ अभी आपको पता चल जाएगा। देखिए पूरे विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात एंजल जलप्रपात यहीं पर स्थित है। तो वो कहाँ पर है यहाँ पर, ये मैं आपको बता रहा हूँ, उसकी लोकेशन बता रहा हूँ। तो ये है देखिए कैरोनी नदी। कैरोनी नदी की एक सहायक नदी और है यहाँ पर, इस नदी पर यहाँ पर स्थित है एंजल फॉल। उस नदी का नाम है चुरुन। यहाँ लिख देता हूँ मैं चुरुन, चुरुन। ठीक है, तो चुरुन नदी पर ही है एंजल फॉल, एंजल फॉल जो कि पूरे विश्व का सबसे ऊंचा वाटरफॉल है, सबसे ऊंचा फॉल है, और उसकी ऊंचाई है 979 मीटर। ठीक है, तो एंजल जलप्रपात कहाँ पर है? वेनेजुएला में है। वेनेजुएला में कैरोनी नदी की एक सहायक नदी है जिसका नाम है चुरुन। तो आपको एग्जाम में कैरोनी भी लिखा मिल सकता है, कैरोनी अगर नहीं मिलता है तो आपको चुरुन लिखा हुआ मिल जाएगा। तो ये मैंने इसकी लोकेशन बता दी है। यहाँ पर ये कौन सी नदी थी? ओरिनोको नदी। ओरिनोको नदी की सहायक नदी थी कैरोनी, कैरोनी की सहायक नदी है ये चुरुन नदी। ठीक है, तो देखिए ओरिनोको नदी के बारे में हमने देख लिया है, मतलब एंजल फॉल के बारे में हमने देख लिया। अब हम देखते हैं, देखिए यहाँ पर आ जाते हैं कोलंबिया। कोलंबिया की राजधानी है बोगोटा। तो देखिए कोलंबिया की राजधानी बोगोटा है और कोलंबिया की एक प्रमुख नदी है, उसका नाम आपको याद रखना है सिर्फ, जिसका नाम है मैगडलीना। यहाँ पर है यह नदी मैगडलीना, इसका नाम लिख भी रहा है, मैं यहाँ लिख देता हूँ मैगडलीना, मैगडलीना।
ठीक है, तो ये कोलंबिया की एक प्रमुख नदी है। इसके अलावा हम आ जाते हैं इक्वाडोर में। इक्वाडोर के बारे में मैंने आपको बता दिया था कि इक्वाडोर का नाम इस इक्वेटर के नाम पर पड़ा और इक्वाडोर की राजधानी है क्यूटो, जो कि सेकंड नंबर की सबसे ऊंचाई पर स्थित राजधानी नगर है। अब देखिए क्यूटो के पास में यहाँ पर है, क्यूटो के पास में यहाँ पर है कोटोपैक्सी, मैं लिख देता हूँ कोटोपैक्सी। तो ये कोटोपैक्सी जो है ये सेकंड नंबर का, सेकंड नंबर का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है, सेकंड सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है पूरे विश्व का। सेकंड नंबर का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है। पहले नंबर का है ओजोस डेल सलाडो, वो नीचे है, अभी मैं उसके बारे में आपको बताऊंगा। तो ये है देखिए कोटोपैक्सी, सेकंड नंबर का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी इक्वाडोर में। इसके अलावा देखिए इक्वाडोर में एक बात और आपको याद रखनी है, इक्वाडोर की सबसे ऊंची चोटी है चिम्बोराजो, वो भी यहीं पर है। चिम्बोराजो इक्वाडोर की सबसे ऊंची चोटी है, ये भी एग्जाम में पूछ लेते हैं, तो ये नाम आपको याद रखना है चिम्बोराजो, इक्वाडोर की सबसे ऊंची चोटी। ठीक है, अब हम आ जाते हैं देखिए नीचे, टिटिकाका झील के बारे में हमने देख ही लिया है। अगले मैप में आ जाते हैं, यह है देखिए एंजल फॉल, मैप में भी देख सकते हैं, अभी मैंने इसके बारे में आपको बताया था एंजल फॉल कहाँ पर था। यहाँ पर देखिए ये है ओरिनोको नदी, ओरिनोको नदी की एक सहायक नदी थी जिसका नाम था कैरोनी, कैरोनी की भी एक सहायक नदी थी जिसका नाम था यहाँ पर चुरुन। तो यहाँ पर चुरुन नदी पर है ये एंजल वाटरफॉल, जो कि पूरे विश्व का सबसे ऊंचा वाटरफॉल है। इसकी ऊंचाई है seven nine sorry nine seven nine metre. ठीक है, ये इसकी ऊंचाई है, आप फोटो में भी देख सकते हैं कितना ऊंचा है ये जलप्रपात। आगे देखते हैं अब हम, देखिए दक्षिण अमेरिका के दक्षिण भाग को देखते हैं अब हम। तो यहाँ तक हमने देख ही लिया था, ये पराना नदी भी हमने देख ली थी। अब इसके अलावा देखिए ये है चिली, चिली देश की राजधानी है सेंटियागो, यहाँ पर आप देख सकते हैं सेंटियागो। तो इसी की राजधानी के ऊपर यहाँ पर अर्जेंटीना में लगभग यहाँ पर, यहाँ पर है एकांकागुआ, मैं यहीं लिख देता हूँ एकांकागुआ एंडीज पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी है एकांकागुआ। इसकी ऊंचाई है six nine six zero metre, six nine six zero metre इसकी ऊंचाई है एकांकागुआ। ये दक्षिण अमेरिका की भी सबसे ऊंची चोटी है, एंडीज पर्वत श्रृंखला की तो है ही और पूरे दक्षिण अमेरिका की भी सबसे ऊंची चोटी है और कहीं नहीं है इससे ज़्यादा ऊंची चोटी। तो एकांकागुआ की ऊंचाई है सेवन नाइन सिक्स जीरो मीटर। तो इसके अलावा देखिए अब हम आ जाते हैं यहाँ पर, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है अर्जेंटीना और यह है चिली, इन दोनों की सीमा पर यहाँ पर है ओजोस डेल सलाडो।
ओजोस डेल सेलाडो। ये पूरे विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है, पूरे विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी, पूरे विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है ओजोस डेल सेलाडो, ये आपको याद रखना है। और दूसरे नंबर का था कोटोपैक्सी इक्वाडोर में, इक्वाडोर की राजधानी क्यूटो के पास में था, अभी मैंने आपको बताया था। तो ये है ओजोस डेल सेलाडो, सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी पूरे विश्व का, ठीक है। अब हम आ जाते हैं देखिए ऊपर एक जगह और है यहाँ पर जो आपको याद रखनी है। यहाँ पर है देखिए एक जगह जिसका नाम है चिक्कुई कमाटा, मैं लिख देता हूँ चिक्कुई कमाटा। ये पूरे विश्व का सबसे बड़ा तांबा उत्पादक शहर है। मैं यहाँ लिख देता हूँ सबसे बड़ा तांबा उत्पादक शहर। और ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत पूछा जाता है कि पूरे विश्व का सबसे बड़ा तांबा उत्पादक शहर कौन सा है या तांबा उत्पादक शहर निम्न में से कौन सा है, तो ऐसे पूछ लेते हैं। तो पूरे विश्व का सबसे बड़ा तांबा उत्पादक, यहाँ सबसे बड़ा तांबा उत्पादक शहर कौन सा है? चिक्यू कमाटा। ये नाम आपको याद रखना है, नाम अजीब है चिक्कू कमाटा, लेकिन एग्जाम में बहुत पूछा जाता है ये। तो ये सबसे बड़ा तांबा उत्पादक शहर है और ये है कहाँ पर? चिली में। तो देखिए चिली में हमने कई सारी चीज़ें याद कर ली हैं। पहला तो यही हो गया चुक्की कमाटा, उसके बाद ओजोस डेल सलाडो, और यहाँ पर हमने देखिए चिली की राजधानी सेंटियागो के पास में ऊपर अर्जेंटीना और चिली के बीच में अर्जेंटीना में एकांका गोवा है। ये एंडीज पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी है, इसकी ऊंचाई मैंने आपको बताई थी। अब हम आ जाते हैं देखिए ऊपर यहाँ पर, यहाँ पर इस क्षेत्र को हम कहते हैं अटाकामा का मरुस्थल। यहाँ पर अटाकामा का मरुस्थल है। ये पूरे विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल है या सबसे शुष्क क्षेत्र है, शुष्कतम क्षेत्र है। यहाँ लिख देता हूँ मैं अटाकामा डेसर्ट, ठीक है, अटाकामा डेसर्ट शुष्कतम क्षेत्र है पूरे विश्व का। और ये है कहाँ पर, ये भी मैंने आपको बता दिया है। तो ये सबसे शुष्कतम क्षेत्र है। और इसी क्षेत्र में चिली में यहाँ पर देखिए, जहाँ पर मैं ये निशान लगा रहा हूँ, यहाँ पर एक जगह है जिसका नाम है अरिका, अरिका। तो ये अरिका नाम की जगह पूरे विश्व का सबसे शुष्कतम स्थान है। तो ये अरिका नाम की जगह पूरे विश्व का सबसे शुष्कतम स्थान है अरिका, ठीक है। तो ये शुष्कतम क्षेत्र था अटाकामा का मरुस्थल, और ये है अरिका नाम की जगह यहाँ पर सबसे शुष्कतम स्थान। तो अब आ जाते हैं देखिए नीचे, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है एक द्वीप सबसे नीचे दक्षिण में, टेरा डेल फ्यूगो। यहाँ पर आप देखिए लिखा हुआ दिख सकता है आपको, ये हिंदी में लिख देता हूँ मैं, टेरा डेल फ्यूगो, ये यहाँ का दक्षिणतम एक द्वीप है टियरा डेल फ्यूगो। और ये दक्षिण अमेरिका की मुख्य भूमि से जो इस द्वीप को अलग करती है जल संधि, उसका नाम है मैगलन, मैगलन जल संधि या मैगलन स्ट्रेट। मैं यहाँ लिख देता हूँ मैगलन, ठीक है। तो ये मैगलन जल संधि जो है ये इन दोनों को अलग करती है। तो ये भी मैगलन जल संधि का नाम भी आपको याद रखना है। और यहीं पर देखिए, यहाँ पर है ये फॉकलैंड द्वीप, इस द्वीप का नाम है फॉकलैंड। फॉकलैंड द्वीप के पास से जो ठंडी जलधारा प्रवाहित होती है इधर की ओर को, उसका नाम भी फॉकलैंड जलधारा है। आपने नाम सुना भी होगा फॉकलैंड, ठीक है। तो इसके अलावा देखिए यहीं का दक्षिण अमेरिका का यहीं पर एक बिंदु है, सबसे दक्षिणतम बिंदु है, जिसका नाम है कैप हॉर्न। यहाँ लिख देता हूँ मैं कैप हॉर्न। तो कैप हॉर्न दक्षिण अमेरिका का सबसे दक्षिणतम बिंदु है जो यहाँ पर दक्षिण में है। अब आगे देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम फिजिकल मैप को देखते हैं दक्षिण अमेरिका के, तो इसमें एंडीज पर्वत श्रृंखला का आपको पता ही चली गया है। अब देखिए यहाँ पर दक्षिण अमेरिका के फिजिकल मैप को देखते हैं तो एंडीज पर्वत श्रृंखला का आपको पता चल ही गया है। ऊपर यहाँ से लेके देखिए नीचे तक है ये, मैं ड्रॉ कर देता हूँ एक बार और। तो ये एंडीज पर्वत श्रृंखला है, पूरे विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला। इसके अलावा देखिए अटाकामा का मरुस्थल यहाँ पर था, ये पूरे विश्व का सबसे शुष्कतम क्षेत्र है। और इसी में अरिका नाम की एक जगह है, अरिका नाम का एक स्थान है, वो सबसे शुष्कतम स्थान है पूरे विश्व का। साओ पोलो के बारे में मैंने आपको बताया था। और यहाँ पर देखिए पेटागोनिया का पठार, यहाँ पर पेटागोनिया का पठार है और यहाँ पर खनिजों की अधिकता होने के कारण इसको खनिजों का पठार भी कहते हैं। अब यहाँ पर देखिए, अब इसके अलावा हम घासों के मैदानों को और देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये अर्जेंटीना है नीचे, तो अर्जेंटीना में यहाँ पर है ये पंपास घास का मैदान, ठीक है, ये पंपास घास का मैदान है, मैं यहाँ लिख देता हूँ पंपास। तो ये पंपास घास का मैदान, इसको चौड़ा वृक्ष रहित घास का मैदान भी कहते हैं, चौड़ा वृक्ष रहित घास का मैदान। ये भी एग्जाम में देखने को मिल सकता है आपको कि चौड़ा वृक्ष रहित घास का मैदान किसको कहा जाता है, तो वो किसको कहा जाता है, पंपास को। और ये है कहाँ पर, अर्जेंटीना में, चौड़ा वृक्ष रहित घास का मैदान, ठीक है। आगे देखते हैं, देखिए पंपास को हमने देख लिया है। तो ये यहाँ पर देखिए ब्राज़ील देश है, ब्राज़ील देश में यहाँ पर इस क्षेत्र में है सैलवास, ये लिख भी रहा देखिए सैलवास। तो सैलवास घास का मैदान है यहाँ पर ब्राज़ील में। इसके अलावा हम आ जाते हैं ऊपर वेनेजुएला में, तो वेनेजुएला में यहाँ पर है देखिए ये लानोस, ये लिख भी रहा है लानोस। तो यहाँ पर है ये लानोस घास का मैदान, यहाँ लिख देता हूँ मैं।
लानोस घास का मैदान। और ये मैंने बताया था सेलवास, सेलवास घास के मैदान में बालसा नाम की विश्व की सबसे हल्की लकड़ी भी पाई जाती है, बालसा नाम की, ठीक है। अब इसके अलावा देखिए एक और बच्चा है, वो है यहाँ पर ब्राज़ील में, इस क्षेत्र में है, ब्राज़ील के दक्षिणी क्षेत्र में, जिसका नाम है कैंपास या कंपोस। ये दोनों नाम आपको देखने को मिल सकते हैं, कैंपास या कंपोस। तो वो कहाँ पर है? ब्राज़ील के इस दक्षिणी क्षेत्र में, और ब्राज़ील के पश्चिमी क्षेत्र में है ये सेलवास। तो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप को हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हम लगा लेते हैं टेस्ट। टेस्ट का पहला क्वेश्चन है, एंडीज पर्वत श्रेणी निम्न में से किस महाद्वीप में स्थित है? तो ये कहाँ पर है? दक्षिण अमेरिका में। मैंने बताया था ये पूरे विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है एंडीज पर्वत श्रेणी, और इसकी लंबाई है बहत्तर सौ किलोमीटर। ऊंचाई की दृष्टि से ये सेकंड नंबर पर है, ऊंचाई की दृष्टि से पहले नंबर पर है हिमालय, ठीक है। आगे देखते हैं, दक्षिण अमेरिका में खनिजों का भंडार क्षेत्र है, तो वह है पेटागोनिया का पठार। मैंने बताया था खनिजों का पठार भी कहते हैं इसको, या खनिजों का भंडार भी कहा जाता है पेटागोनिया का पठार को, क्योंकि यहाँ पर खनिज बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। तो ऑप्शन सी बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीन, अटाकामा रेगिस्तान कहाँ पर स्थित है? तो ये कहाँ पर है? दक्षिण अमेरिका में है, ठीक है। दक्षिण अमेरिका में कहाँ पर है अटाकामा का रेगिस्तान, ये मैंने आपको बताया था। और इसी में अरिका नाम की एक जगह है, अरिका, वो सबसे शुष्कतम स्थान है पूरे विश्व का, और अटाकामा का मरुस्थल सबसे शुष्कतम क्षेत्र है। और अरिका नाम की जगह जो है ये अटाकामा रेगिस्तान में ही है, चिली में, ये सबसे शुष्कतम स्थान है पूरे विश्व का, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार, पृथ्वी का सर्वाधिक शुष्क क्षेत्र है, तो वो कौन सा है? अटाकामा मरुस्थल, अभी मैंने आपको बताया। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच, दक्षिण अमेरिका का चौड़ा वृक्षरहित घास का मैदान कहलाता है, तो वो कौन सा कहलाता है? पंपाज। मैंने लिखकर आपको बताया था पंपाज कहाँ पर है? अर्जेंटीना में। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? तो एक सुमेलित है इन चारों में से, वो हमको बताना है। पहला देखिए कंपोज या कैंपास, तो ये उत्तरी ब्राज़ील में नहीं है, ये दक्षिणी ब्राज़ील में है, तो ये तो गलत हो गया। दूसरा है लानोस, ये वेनेजुएला में है, ये बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल ठीक है, वेनेजुएला में है लानोस। पंपास चिली में नहीं है, ये अर्जेंटीना में है। और सेलवास दक्षिणी ब्राज़ील में नहीं है, ये पश्चिमी ब्राज़ील में है, तो ये भी गलत है। तो एक सही है इनमें, लानोस वेनेजुएला में है, ऑप्शन बी। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं, निम्नलिखित में से किस एक देश में पंपास घास के मैदान स्थित हैं? पंपास तो वो किसमें है? अर्जेंटीना में, ऑप्शन सी बिल्कुल ठीक है। देखिए घास के मैदानों से संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, पराना नदी पर निर्मित इतेपू बांध विश्व के सबसे बड़े बांधों में से एक है।
निम्नलिखित देशों की यह संयुक्त परियोजना है। तो मैंने आपको बताया था पराग्वे और ब्राजील दोनों की संयुक्त परियोजना है ये इतेपू बांध, और ये कहाँ पर बनाया गया है? पराना नाम की नदी पर। तो ब्राजील और पराग्वे ऑप्शन सी बिल्कुल ठीक है। तो आज के लेक्चर में दोस्तों इतना ही। और कोर्स खरीदने के बारे में मैंने आपको बताया था unacademy पर अगर आप कोई भी कोर्स खरीदना चाहते हैं तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। उसके लिए आपको मेरा कोड यूज़ करना होगा। मेरा कोड है एस एच ए एम, ठीक है। इस कोड को यूज़ करने के बाद आप किसी भी कोर्स को खरीदते समय टेन परसेंट का डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं। और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कर लें, इस पर हम सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस से संबंधित जानकारी देते रहते हैं और उनके लिंक अवेलेबल आपको वहीं पर हो जाते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.